हाय गाइस, मेरा नाम है जतिन अग्रवाल। आप जुड़ चुके हैं the bull of Dalal Street channel के साथ एंड आज हम बात करने वाले हैं Elin Electronics की। अब Elin Electronics एक EMS company है, electronic manufacturing services की कंपनी है एंड यहाँ पे हम कई सारी कंपनीज इसी सेक्टर से डिस्कस पहले कर चुके हैं। तो आज हम Elin Electronics को लेंगे, इसका business समझेंगे, जानेंगे कंपनी करती क्या क्या है, किस तरीके से कर रही है, कहाँ पे मार्केट पोजिशनिंग है इनकी, कहाँ पे मार्केट लीडरशिप है इनकी, एंड फिर आपको डिसाइड करना है कि आपको क्या लगता है इस कंपनी के बारे में। मैं अपने व्यूज तो इस वीडियो के अंदर दूंगा ही दूंगा आप लोगों को। सो गाइस, शुरू करते हैं इस वीडियो को। Elin Electronics की शुरुआत हुई थी नाइनटीन एटी टू में एंड ये कंपनी मोस्टली फोकस करती है स्मॉल appliances पे, kitchen appliances पे, आपके एल ई डी लाइटिंग सॉल्यूशंस हो गए, फैंस हो गए, F H P Motors वगैरह हो गई, इन चीज़ों पे इस कंपनी का फोकस है। तो कहीं ना कहीं जो प्रोडक्ट सीधा सीधा कंज्यूमर को दिए जा रहे हैं वो चीज़ ये बना रही है एंड दूसरी कंपनीज इनसे खरीदती है, अपना स्टैंप लगाती है और आगे फिर बेच देती है हम लोगों को। Elin Electronics F H P Motors की लार्जेस्ट मैन्युफैक्चरर में से एक है इंडिया के अंदर। अब एफ एच पी होता क्या है? Fractional horse power motor, right. तो ये जो मोटर है ये आपके इलेक्ट्रॉनिक डिवाइसेस वगैरह में लगती है ताकि उनको पावर कर सके। अगेन तो ये कहीं ना कहीं कंज्यूमर फेसिंग बिजनेसेस में जो है उनको ज़्यादा सप्लाई कर रही है सामान, उनके लिए ज़्यादा मैन्युफैक्चरिंग कर रही है। अब ऐसी कंपनी की हम पहले बात कर चुके हैं चैनल पे जिसका नाम है I Q lighting, जो कि फोकस करती है एल ई डी लाइटिंग सॉल्यूशंस पे, राइट। सो यहाँ पे भी अगर आप देखेंगे, इस business को समझेंगे तो आपको समझ आएगा कि स्मॉल kitchen appliances वगैरह हो गए, फैंस हो गए, या आपकी जो एफ एच पी मोटर ही बना रहे हैं, ये इन्हीं चीज़ों में कहीं ना कहीं जाके लग रही है, राइट। एंड इसीलिए ये कंपनी का जो फोकस है वो कंज्यूमर इलेक्ट्रॉनिक्स पे ज़्यादा है। एंड अगेन ये बनाते किसी और कंपनी के लिए हैं, अपने कस्टमर्स के लिए बनाते हैं और वो कंपनीज हमें सेल करती हैं। अगर हम इनके की business वर्टिकल्स का रेवेन्यू ब्रेकअप देख ले तो एफ एच पी मोटर से आता है बाईस percent revenue, L E D lighting and fan से आता है thirty percent revenue, small appliances से आता है twenty three percent revenue, molded and sheet metal part से आता है फिफ्टीन परसेंट रेवेन्यू और जो बाकी अदर्स के सेगमेंट बच जाते हैं उससे आता है दस परसेंट रेवेन्यू। अब ये कंपनी का focus O E M and O D M दोनों में है। अब इनका डिफरेंस क्या है? O E M का मतलब होता है ओरिजिनल इक्विपमेंट मैन्युफैक्चरर। तो इसके अंदर क्या होगा, मान लो सिग्निफाई इनको अप्रोच करेगी भाई हमें लाइटिंग सॉल्यूशंस चाहिए, तो वो बता देंगे कि ये रहा हमारा डिजाइन, इसको मास मैन्युफैक्चर कर दो, हमें इसको बेचना है। वो तो हो गया O E M. इसके अंदर मार्जिन थोड़े कम होते हैं क्योंकि जो कंपनी मैन्युफैक्चरिंग कर रही है इस केस में Elin Electronics, उसके पास पेटेंट्स नहीं होंगे, डिजाइन की I P नहीं होगी, राइट्स नहीं होंगे, तो वो मार्जिन नहीं बढ़ा सकते हैं यहाँ पे। अब आपका आ जाता है O D M का सेगमेंट। O D M का क्या मतलब है? O D M का मतलब है ओरिजिनल डिजाइन मैन्युफैक्चरर। इसके अंदर क्या होगा, सिग्निफाई मान लो इनके पास गया एंड कहता है कि हमें लाइटिंग सॉल्यूशंस चाहिए, बट हमें ये ये रिक्वायरमेंट है, डिजाइन आपको करना है।
तो डिजाइन भी ये करेंगे, प्रोटोटाइपिंग भी ये करेंगे, उसकी टेस्टिंग भी ये करेंगे, फिर एक वो जो होता है ना छोटे बैच में प्रोडक्शन की भैया टेस्ट हो रहा है ये मार्केट के अंदर, वो भी ये करेंगे। उसके बाद मास मैन्युफैक्चरिंग भी ये लोग करेंगे, रिपेयर्स एंड सर्विसेज भी यही प्रोवाइड करेंगे। तो वहां पे कहीं ना कहीं आपके मार्जिन बेटर हो पाते हैं, क्योंकि एक तो आप वहां पे सर्विसेज ज्यादा प्रोवाइड कर रहे हैं, सिंपल सा रीजन है। दूसरा ये है कि डिजाइन का I P, design के राइट्स आपके पास होते हैं, तो वहां पे आप मार्जिन थोड़े बेटर कमांड कर पाते हैं अपने कस्टमर से। एंड ये दोनों ही सेगमेंट्स के ऊपर फोकस कर रही है कंपनी। अब जैसा कि मैंने आप लोगों को कहा था कि इस कंपनी का मेजर मार्केट शेयर है कुछ कुछ प्रोडक्ट्स के अंदर, तो ten point seven percent market share हो जाता है small appliances में, ट्वेल्व परसेंट हो जाता है F H P Motors में, and seven point two percent हो जाता है आपका एल ई डी लाइटिंग solutions में। इस कंपनी के की क्लाइंट्स कौन कौन से हो जाते हैं, तो फिलिप्स हो जाता है, सिग्निफाई हो जाता है, पैनासोनिक, उषा, बॉश, इस टाइप की कंपनीज इनके मेजर क्लाइंट्स है। अगेन देखो आप समझ पा रहे हो कि कंज्यूमर फेसिंग बिजनेसेस है और नाम आपने इन सारी कंपनीज के सुने हैं because इनके प्रोडक्ट्स आप डायरेक्टली खरीदते हो। अब गाइस इसके अंदर मैं आप लोगों से कह तो रहा हूँ कंज्यूमर फेसिंग business है, बट ये बी टू सी कंपनी नहीं है, ये चीज आपको समझनी जरूरी है। कंज्यूमर फेसिंग इलेक्ट्रॉनिक्स का business है, ये मैं आप लोगों से कह रहा हूँ। यहाँ पे कंपनी बी टू बी ही है, ये business को ही सप्लाई कर रही है, उस business से आप लोग डायरेक्ट परचेस कर रहे हो। तो ये गलती मत कर देना कि इसको बी टू सी समझने लग जाओ, क्योंकि यहाँ पे ब्रांडिंग नहीं हो रही कंपनी की खुद से, ये किसी और के लिए बना रहे हैं, वो अपनी ब्रांडिंग करके बेच रहे हैं। अब गाइस मैंने आपको की क्लाइंट्स बताए, बट यहाँ पे मेरे को एक जो रिस्क लगता है इसका वो है क्लाइंट कॉन्सेंट्रेशन रिस्क। अब वो क्यों है? क्योंकि जो इनके की कस्टमर्स हैं, अगर आप देखो top five contribute to sixty three percent in revenue, top ten does seventy seven percent of the revenue. तो ये एक बहुत ही बड़ा रिस्क हो जाता है कि अगर इनमें से एक भी बड़ा क्लाइंट छोड़ के चला गया तो फिर क्या होगा। तो ये रिस्क कभी भी किसी business में अच्छा नहीं होता एंड बहुत ज्यादा जरूरी हो जाता है फिर देखना कि वो कस्टमर्स का इनके साथ रिलेशन कैसा है, क्या नया कॉम्पिटिशन जो आ रहा है वो बेटर है, क्या करेगा, किस तरीके से होगा। तो ये जो रिस्क है ये कभी भी मुझे अच्छा नहीं लगता और ये रिस्क इस business के अंदर एग्जिस्ट करता है। अब गाइज हम आ जाते हैं मार्जिन्स के ऊपर, because margins is one thing जो EMS companies के अंदर थोड़े खराब रहती हैं। इसके अंदर भी मैं कहूंगा सिंगल डिजिट में ही मार्जिन है। ईबिटा आपका सात परसेंट के अराउंड है, पैट मार्जिन साढ़े तीन परसेंट के अराउंड है। तो इसीलिए बार बार मैं आप लोगों से कह रहा हूँ, कोई भी EMS company को आप स्टडी कर रहे हो कुछ भी, उसका चार्ट स्ट्रक्चर बहुत इंपॉर्टेंट है। और वो क्यों है? क्योंकि अगर उसमें टेलविंड्स गायब होते हुए दिखते हैं हमें business के अंदर, इंडस्ट्री में, तो चार्ट पहले घूमना शुरू हो जाएगा, नंबर से बाद में रिफ्लेक्ट होगा। अब ये चार्ट आपको कहाँ मिलेगा? चार्ट आपको मिलेगा फ्री टेलीग्राम चैनल पे, जिसका लिंक है डिस्क्रिप्शन में। आप वहां जाएं, ज्वाइन करें चैनल को और वहां पे आप ये चार्ट देख सकते हैं। It is very very important, very very crucial that you understand how do you need to analyse this businesses. हर एक business की अपनी स्ट्रेंथ होती है, वीकनेस होती है, सेक्टर की अपनी स्ट्रेंथ होती है, वीकनेस होती है। इस समय सेक्टर टेल विंड्स में है, सेक्टर में इस समय अच्छा मोमेंटम है, तो यहाँ पे कंपनीज अच्छा कर रही हैं। बट जब ये घूमेगा सेक्टर, कभी ना कभी देखो डाउन साइकिल हिट करेगी। हम तो कभी भी नहीं चाहते किसी चीज की डाउन साइकिल हो, but everything moves in cycles, right. तो जब डाउन साइकिल हिट होगी, अगर वहां पे आप केयरफुल नहीं है तो आप बहुत बुरी तरह फंस जाओगे। तो इसीलिए चार्ट स्ट्रक्चर देखना बहुत जरूरी हो जाता है एंड वो आपको टेलीग्राम चैनल पे फ्री में मिल जाएगा। So guys that is it for Elin Electronics. Hopefully आप लोगों को business analysis पसंद आएगा, आपको समझ आएगा कंपनी करती क्या है।
And again इससे सिमिलर एक business हमने देखा है जो थोड़ा कंज्यूमर फेसिंग इलेक्ट्रॉनिक्स का है, वो आईक्यू लाइटिंग का था। हमने यहाँ पे बड़ी सारी कंपनीज का एनालाइज किया, हमने केन्स टेक्नोलॉजी को किया है, साइन डी एल एम को किया है, हमने यहाँ पे बात करी है सिरमा एस डी एस की, हम यहाँ पे बात कर चुके हैं एवलॉन की। तो हम बड़ी सारी कंपनीज को यहाँ पे डिस्कस कर चुके हैं। And Elin Electronics is again one of those E M S companies जो रिसेंटली मार्केट में आई है। एंड यहाँ पे हम देख रहे हैं कि सेक्टर के अंदर बड़ी तेजी है, तो सेक्टर पे नजर रखनी चाहिए, इन कंपनीज पे नजर रखनी चाहिए। हालांकि बिजनेसेस आप सारे समझो, फिर अपना पिक लो कि आपको किस कंपनी को सेलेक्ट करना है, किसको नहीं करना। So that is it for this video. Hopefully you like the analysis. I will be seeing you in the next one. Bye bye and जय हिंद।